Hello student, I am Kamla Thakur from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan Darbhanga. In this video, I will be teaching you class first subject Sanskrit chapter fourth part first. Chapter's name is Matrik Shabdah. इसे इंग्लिश में कहते हैं words with signs. So let's start. हाँ तो बच्चों, आज मैं आपको संस्कृत के चैप्टर फोर को पढ़ाने जा रही हूँ। इस चैप्टर में आपको मात्रा वाले शब्दों के बारे में जानना है। तो सबसे पहले जानना ये है कि मात्रा होता क्या है। मात्रा होता है आकार, हर्षी, दीर्घी, हर्षु, दीर्घु, ए, ऐ, ओ, औ, अनुस्वार और विसर्ग। तो सबसे पहले आपके बुक में है आ की मात्रा। इसमें है म आकार मा, ल आकार ला, तो दोनों मिलकर हो गया माला। माला को इंग्लिश में कहते हैं गार्लैंड। नेक्स्ट है हर्षी की मात्रा, तो इसमें है प हर्षी का पी, क विसर्ग, तो दोनों मिलकर हो गया पिकह। पिकह मीन्स कोयल, और कोयल को इंग्लिश में कहते हैं कुक्कू। नाउ नेक्स्ट है दीर्घी की मात्रा, तो इसमें है द दीर्घी का दी, नौ विसर्ग, तो दोनों मिलकर हो गया दीन। दीन मीन्स गरीब, और गरीब को इंग्लिश में कहते हैं पुअर। नाउ नेक्स्ट है हर्षु की मात्रा, तो इसमें है स हर्षु का सु, क विसर्ग, तो दोनों मिलकर हो गया सुकह। सुकह मीन्स तोता, और तोता को इंग्लिश में कहते हैं पैरोट। नाउ नेक्स्ट है दीर्घु की मात्रा, तो इसमें है म, य दीर्घुकार यु, र विसर्ग, तो ये तीनों मिलकर हो गया मयूरह। मयूरह मीन्स मोर, और मोर को इंग्लिश में कहते हैं पीकॉक। नाउ नेक्स्ट है री की मात्रा, तो इसमें है म में री लगा हुआ है तो हो गया मृ, ग विसर्ग, तो दोनों मिलकर हो गया मृगह। मृगह मीन्स हिरन, और हिरन को इंग्लिश में कहते हैं डियर। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। इसे आप अच्छे से विथ इंग्लिश याद कर लीजिएगा।